HTML series के tutorial में हम देखेंगे कि हम table को center कैसे कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले हम document की type declare करते हैं जो कि HTML है और फिर HTML का tag यूज करते हैं और फिर हम internal CSS यूज करना चाते हैं तो इसके लिए हम head tag यूज करेंगे और यहाँ style mention करेंगे style में हम mention कर देते हैं body के लिए text line center इसी तरह table के लिए जो style हम add करना चाते हैं वो हम रिख देते हैं border वगएरा और इसकी weight और margin जो होगा वो हम add कर देते हैं इसी तरह हम table header और different rows जो थी है table की जिसे हम table data भी कहते हैं उसके यह भी different styles add कर देते हैं जैसा के border, padding और text line यह different चीज़ें add करने के बाद आप style के tag को close कर दें और इसी तरह head के tag को भी close कर दें इसके बाद हम एक table create कर लेते हैं जो के मारे body वाले section में होगा तो body का element हम use करते हैं इसके बाद table का element यूज़ करते हैं और table में हम rows add करने के लिए tr का element यूज़ करते हैं table row के element में हम table header का element यूज़ कर रहे हैं th के नाम से और हर header के लिए हम यह element यूज़ करेंगे और यह हमारे different columns बाद जाएंगे header 1, header 2 और header 3 यह सब से उपर लिखा आएगा table में इसके बाद जो table head का हमने tag यूज़ किया था इसे हम close कर देते हैं इसके बाद हम table में different data add करना चाहते हैं इसके लिए हम table body का जो element है वो create करते हैं और इसमें हम एक row add करते हैं जिसमें हम data enter करते हैं data 1, data 2, data 3 आप कोई भी data enter कर सकते हैं इसमें इसके लिए वोई same element में use कर रहा हूँ table row tr के नाम से और उसमें t h m ने use किया था table header के लिए और इसमें हम use करेंगे t d table data के लिए इसी तरह same आप तीनों data points के लिए कर लेंगे और उसके बाद table body का जो element है उसे हम close कर देते हैं table के element को भी close कर दे और फिर body के tag close कर देते हैं और html के tag को भी close कर देते हैं इसे आप save कर लिए और फिर हम code.html की फाइल को open करते हैं यह आप देख सकते हैं कि हमारा जो table है वो center aligned हो गया मजीद वीडियोज के लिए आप इस channel को subscribe कर सकते हैं और हमारी html series को follow कर सकते हैं जिसका link आपको description में मिल जाएगा Thanks for watching